नमस्कार दोस्तों कैसे हैं। आप लोग मेरा नाम है location और आप लोग देख रहे हैं सहसे हैं यूटूब चैनल तो दोस्तों आज की वीडियो का टाइटल और थमनेल आप लोग उन्हें देखे लिए होगा तो आज की वीडियो में भात करने वाले यह जाओमी के दो बहुत ज़्यादा popular phones के बारे में जिनका की नेम है Xiaomi Redmi Note 9 Pro, Xiaomi Redmi Note 9 Pro Max तो Xiaomi के फोन्स बहुत ज़्यादा popular है और मेरे पास भी comment सेक्षने बहुत सारी message आयते कि इन से related को software update से कोई video बनानी है तो मैं आज आपके गहने पर ये video बना रहा हूं और अगर आप लोगों कोई doubt है तो नीज़े comment सकते हैं मुझसे पूछ सकते हैं personally अगर कुछ question पूछने हैं तो आपको मेरे Instagram की idea आपर मिल जाएगा है आपसे personally बात कर सकते हैं आए दोस्तों वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते है Xiaomi Redmi Note 9 Pro Max तो यह एक phone है जिसको Xiaomi के और से official announcement हो गया है कि जो यह phone है इसको Android 11R का update मिलने वाल है तो दोस्तों इदर उदर की बात नहीं कर रहा है Xiaomi के और से official announcement हो गया है मतलब 100% update आपको देखने को मिलने वाल है अब इसका मतलब यह नहीं कि Android 11R का update मिलेगा तो MIUI 12R का update भी मिलेगा अभी तक जिते भी आपको YouTube पे वीडियो मिलेगी उनमें यह बता रहा किया कि इनको Android 11R MI 12R का update मिलने वाल है वो एक बात सही बोलते हैं कि Android 11R का update मिलने वाल है लेकिन MIUI 12 की और से Xiaomi के और से कोई official announcement नहीं हुई है कि इन जो smartphone है इनको MIUI 12 का update मिलने वाला है तो दोस्तों यह बात में आज इस वीडियो में clear कर दिये है और आप लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना क्योंकि जब भी Xiaomi के और से इन दोनों smartphone से related या Xiaomi पूरी MI brand से कोई भी related news आईगी सबसे पहले आपको इस चैनल पे देखने को मिल जाएगी और हाँ दोस्तों आप जब यह वीडियो देख रहे होंगे उसके एक दिन बाद में आपको एक वीडियो देखने को मिलने वाली है जिसमें मैंने ये बता रखा है कि जो MIUI 12 के जो कुछ नए features है उसमें मैंने 10 features के 10 features से भी ज़धा features बता रखे हैं कि कौन-कौन से आपको इसे नए features मिलने वाले है और मैंने आपको दिखाए भी है वीडियो में कि कौन-कौन से नए features मिलने वाले है तो चैनल को subscribe कर लेना क्योंकि मैं आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे उसके एक दिन बाद में वो वीडियो पोस्ट कर दूँगा तो वीडियो एना एकदम रेडि है लेकिन आज अपडेट नहीं कर सकता है मैं कल करूंगा आप जब ये वीडियो देख रहे होंगे तो चैनल को subscribe कर लेना तो दोस्तो मैं आपको एक बात पता दूँगी मैंने शाओमी के ऊपर एक पहले वीडियो बना रख है आप उपर आई बटन पर प्रेस करके उस वीडियो के देख सकते हैं उस वीडियो मैंने ये बता रखा है कि शाओमी कैसे कौन-कौन से डिवाइस है जिनको की Android 11 का जो अपडेट है वो मिलने वाला है तो आप उस वीडियो को ट्राइ करना उस वीडियो को देखने के बाद में जितने भी शाओमी के डिवाइस है सबको उस वीडियो मैंने आपको बता रखा कि कौन-कौन से डिवाइस को अपडेट मिलने वाला है तो इस वीडियो के बाद में उस वीडियो को चेक आउट कर लेना और जो दोस्तों Xiaomi Redmi Note 9 Pro है इसके और से Xiaomi के और से कोई announcement नहीं हुई है Android 11 के उपर ये कोई announcement नहीं है और MIUI 12 के उपर भी कोई announcement नहीं हुई है और मैंने आपको बता दिया Xiaomi Redmi Note 9 Pro Max के बारे में इसको Android 11 के अपडेट के बारे में ये device eligible है आप जब भी update मिलेगा आपको ये मिल जाएगा तो मैं आपको release date भी बता देता हूँ 2021 में आपको first quarter के अंदर कभी भी update देखने को मिल सकता है first quarter अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ January, February, March first quarter है तो इन 3 months में आपको ये अपडेट कभी भी देखने को मिल सकता है so बस दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि जब भी कोई नई नूज आएगी शाओमी के और से आपको सबसे पहले चैनल पर देखने को मिल जाएगी और हां दोस्तों कुछ आपको कुछ डाउट है सोफ्टर रिलेटेट से नीचे तो नीचे कमेंट सकते हैं मुझसे पूछ सकते हैं परस्टनली कोई बात करने हैं तो आपको मेरे इस्टाग्राम की आइडिया पर मिल जाएगी आप वहां से परस्टनली बात कर सकते हो बस दोस्तों मिलते हैं नेक्स स्टूडियो में जेहि झाल, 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 झाल